Calibration of thermometer. Thermometer का calibration का मतलब क्या हो? देखो, हमने एक इस तरीके से मान लो वो थर्मोमीटर बना लिया है जिसके अंदर मर्करी का लेवल राइज होता है, और अब हमने बना लिया यहाँ पर, इसको गर्म करूँगा तो यहाँ पर इस तरीके से लेवल राइज होगा, पर कितना गर्म करूँ? अब स्केल में मुझे यहाँ पर कुछ रीडिंग्स तो लिखनी पड़ेंगी, वो लिखें कैसे? तो उसके लिए हमें कुछ रेफरेंस वैल्यूज चाहिए। हमें बोलना तो पड़ेगा यार ये रेफरेंस है, इसको आप ज़ीरो मान लो, ये रेफरेंस इसको हंड्रेड मान लो। वो रेफरेंस ऐसी होनी चाहिए जो ईजीली अचीवेबल हो पूरी दुनिया में। तो हमारे एटमॉस्फेरिक प्रेशर में पूरी दुनिया में ऑलमोस्ट सेम ही एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ऐसे में हम देखते हैं कि हमारे पास एक बहुत ही अच्छा रेफरेंस पॉइंट है, वो है मेल्टिंग ऑफ आइस। तो हम इसको बहुत सारी इस तरीके से आइस के एक डब्बे में, टम्बलर में डिप कर देते हैं। इसको हम बोल देंगे आइस पॉइंट। कुछ टेम्परेचर होगा, उस पॉइंट को हम बोलते हैं आइस पॉइंट। तो जब यहाँ पर मैं इस तरीके से आइस में डुबो देता हूँ तो हमारे पास मर्करी इस लेवल तक आता है। इस लेवल को ही हम बोल देंगे, इसी लेवल को बोलते हैं आइस पॉइंट। ओके, इसको बोल दिया गया एक स्केल पे कि ये ज़ीरो डिग्री celsius है, और दूसरी तरफ इसी को बोल दिया गया कि ये हमारा थर्टी टू डिग्री fahrenheit है। कूल। उसके बाद सेम थर्मोमीटर को हम लेकर के गए और हमने उसको इस पर डिप कर दिया है बॉइलिंग वाटर में। यहाँ पर वाटर है, इसको हम नीचे से गर्म कर रहे हैं, यहाँ पर बॉईल हो रहा है पानी, तो इसको हम क्या बोलते हैं? Steam point. अच्छा, अब यहाँ पर था, यहाँ से टेम्परेचर हमने बढ़ा दिया है तो ऊपर गया होगा मर्करी का लेवल, मान लो जाते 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 यहाँ तक पहुँच गया। तो ये जो हमारे पास रीडिंग आएगी वही हो जाती है हमारा स्टीम पॉइंट। celsius स्केल में इसे बोला गया है हंड्रेड डिग्री celsius, fahrenheit में इसको बोल दिया गया है कितना, two one two degree Fahrenheit. ये वैल्यूज़ आपको याद करनी है। तो अगर मैं इसी थर्मोमीटर को यहाँ पर बनाऊँ तो देखो हमारे पास कुछ इस तरीके का थर्मोमीटर बन जाता है, और इसके अंदर हमारे पास लेवल इस तरीके से राइज करेगा, वो कितना भी हो सकता है। लेकिन हमारे पास रेफरेंस पॉइंट ये था, देखो एक ये वाला, ये है एक लोअर पॉइंट, इसको मैं बोलूँगा क्योंकि नीचे वाली वैल्यू है, और हमारे पास एक हाई पॉइंट है ये, ये हमारे पास कुछ वैल्यू है। अच्छा, यहाँ पे और एक चीज़ देखो, मरकरी को पता भी नहीं है, आप इस तरफ चाहे तो celsius लिख दो, चाहे fahrenheit लिख दो, अपने मन से कोई भी वैल्यू लिख दो, मरकरी को कोई लेना देना नहीं है। मरकरी तो टेम्परेचर के हिसाब से जहाँ तक जाना था उतना जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर डिसाइड करते हैं, हम यहाँ पर स्केल्स बना देते हैं, और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि this is degree Celsius, this is hundred degree Celsius, this is thirty two degree Fahrenheit, this is two one two degree Fahrenheit.
काम की बात क्या है, यहाँ से आ, हमारे आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट के बीच में ये जो डिफरेंस है, ये लेंथ दोनों में सेम ही है, है ना। यहाँ पे fahrenheit में देखो चाहे डिग्री celsius में देखो, लेंथ सेम है। लेकिन अब इसको मैं कितने हिस्सों में बांट रहा हूँ, यहाँ पर ऐसे बहुत सारी लाइन्स खींच दूंगा। तो हम देखते हैं यहाँ से ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक गए हैं, तो यहाँ पर एक्चुअली कितने छोटे छोटे डिविजन्स बनाए हमने, यहाँ पर हमने बनाए हैं हंड्रेड डिविजन्स। fahrenheit में fahrenheit में देखो हम थर्टी टू से जाते हैं टू वन टू तक, आप माइनस करो two one two minus thirty two, ये वैल्यू आ जाती है वन एटी। तो हम देखते हैं कि इस तरफ हमने वन एटी डिविजन्स कर दिए, वन एटी डिवीजन। तो बस यही हमें देखना है। कूल, हम यहाँ पर लिख सकते हैं change of hundred degree Celsius, है ना। यहाँ से यहाँ तक जब मैं गर्म करता हूँ किसी चीज़ को, तो change of hundred degree Celsius is equal to change of one eighty degree Fahrenheit is equal to change of one eighty degree Fahrenheit. इसी को छोटा करके भी हम लिख लेते हैं, change of one degree Celsius is equal to change of कितना हो जाएगा, दोनों तरफ हमने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया है ना, तो ये आ जाएगा one point eight, one point eight degree Fahrenheit. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको आपको याद रखना है, इस पर डायरेक्टली बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आगे चलते हैं। हमने अभी हमारा थर्मोमीटर बना लिया था, यहाँ पर हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं जैसे hundred degree Celsius, zero degree Celsius, thirty two degree Fahrenheit, two one two degree Fahrenheit, और यहाँ पर पानी गर्म होते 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 ये यहाँ पर हमें रीडिंग कुछ दिख रही है। अब नापे कैसे टेम्परेचर कितना है, कैसे पता चलेगा? तो सबसे पहले तो एक काम करो, ये पूरी लेंथ कितनी थी ये पता कर लो। मान लो हमें दे दिया गया है कि ये जो लेंथ थी वो थी टेन सेंटीमीटर, ओके ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। और ये जो आ, हमारा मर्करी रेज हुआ है ऊपर वो है फाइव सेंटीमीटर तक। तो क्या हम टेम्परेचर बता सकते हैं? देखो celsius में तो बहुत आसान हो गया, ज़ीरो से हंड्रेड तक टेन सेंटीमीटर होता है, तो फाइव सेंटीमीटर में एक्चुअली ज़ीरो से फिफ्टी तक ही होगा। लेकिन इसकी कैलकुलेशन करके देख लेते हैं। हमारे पास यहाँ से यहाँ तक मैं जाता हूँ तो हमारे पास टेन सेंटीमीटर हम जाते हैं, टेन सेंटीमीटर में ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक वैल्यू हो गई, हंड्रेड डिवीजन बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो celsius में for Celsius ten centimetre is equal to hundred divisions, तो इसका मतलब five centimetre is equal to fifty divisions, है ना। और स्टार्टिंग पॉइंट क्या था, स्टार्ट किया था हमने ज़ीरो से लेकर के ऊपर गए थे ना, स्टार्टेड एट at zero degree Celsius. तो यहाँ पे जो हमारा टेम्परेचर है हम लिख देंगे T is equal to, start कहाँ से हुआ था, ज़ीरो से, प्लस हम कितना ऊपर गए हैं, फिफ्टी डिविजन्स ऊपर गए हैं, zero plus fifty degree Celsius, यानी कि फिफ्टी डिग्री celsius हमारे पास वैल्यू आ जाती है। सेम कैलकुलेशन करेंगे हम fahrenheit के लिए। फॉर fahrenheit हमारे पास दस सेंटीमीटर इस बार एक्चुअली एक सौ अस्सी डिविजन्स के बराबर हैं, तो हम लिखेंगे ten centimetre is equal to one eighty divisions, या फिर मैं लिख सकता हूँ five centimetre is equal to one eighty divided by two, ninety divisions. Start कहाँ पे किया था हमने, थर्टी टू से स्टार्ट किया था और नाइन्टी डिविजन्स ऊपर गए हैं। Started at at thirty two degree Fahrenheit. तो टेम्परेचर कितना होगा, थर्टी टू से स्टार्ट किया और नाइन्टी ऊपर गए, तो T is equal to thirty two plus ninety which is equal to one twenty two degree Fahrenheit. और क्योंकि ये जो भी टेम्परेचर है वो तो सेम ही है ना, वो तो सेम ही वैल्यू है दोनों तरफ, तो हम लिख सकते हैं fifty degree Celsius is equal to one twenty two degree Fahrenheit. Again important चीज़ क्या है, मर्करी को पता भी नहीं है, इधर आपने celsius लिखा है कि fahrenheit लिखा है, वो तो टेम्परेचर के हिसाब से गर्म होकर वहाँ आ गई। अब हम अलग अलग कन्वेंशन के हिसाब से उसकी अलग अलग न्यूमेरिक वैल्यूज़ देते जाते हैं। celsius में कोई वैल्यू पचास आती है, fahrenheit में वही वैल्यू वन ट्वेंटी टू आ जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं। किसी ने celsius स्केल बना दिया, किसी ने fahrenheit स्केल बना दिया, लेकिन हमें एस I unit में किसी एक स्केल को लेना था, तो celsius को ले लें या fahrenheit को ले लें, किसी को भी ले सकते हो। celsius में हमने देखा था कि आइस पॉइंट और स्टीम पॉइंट के बीच में हंड्रेड डिवीजन थे, वो देखने में आसान लग रहा था। तो क्या हम celsius को एस I unit वाला बना दें? नहीं। देखो हुआ क्या, हमारे पास एक आइडियल गैस इक्वेशन है P V is equal to N R T. इस पे लोग एक्सपेरिमेंट करते थे और बहुत सारी गैसेस के लिए कुछ ग्राफ्स को प्लॉट करते थे, और वहाँ से हमें पता चलता था कि ये जो टेम्परेचर वाला एक्सिस है, इस पे आप जाते जाओगे जाते जाओगे तो कुछ पॉइंट्स हमें यहाँ पर इस तरीके से मिलते थे जो भी हम एक्सपेरिमेंट्स कर पाते हैं उसमें। लेकिन इधर ज़्यादा नेगेटिव टेम्परेचर में हम जा कर के एक्सपेरिमेंट तो कर नहीं पाते थे, यहाँ पर टेम्परेचर अभी है डिग्री celsius में, लेकिन दिखाई देता था कि यार ये एक लाइन है जो यहाँ पर कहीं जा कर के इंटरसेप्ट होने वाली है, और उस जगह पर हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रेशर की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। मान लो ये है हमारा प्रेशर, ओके, क्या प्रेशर ज़ीरो से कम हो सकता है? नहीं, तो प्रेशर यहाँ पर इस तरीके से नेगेटिव में नहीं आ सकता। ऐसे अगर मैं कोई और गैस को लेता हूँ तो उसके लिए मुझे ये पॉइंट्स मिलते थे, तो वहाँ से भी मैं देखता था कि यार इस लाइन को अगर मैं एक्स्ट्रापोलेट करूँ तो वो भी उसी पॉइंट पे आ रही है। कोई तीसरी गैस है वो यहाँ पर ऐसे वैल्यूज आती थी तो वो भी उधर ही एक्स्ट्रापोलेट होकर जा रही है। इससे हमें हिंट मिली कि एक मिनिमम वैल्यू है जहाँ से नीचे टेम्परेचर को नहीं ले जा सकते, क्योंकि फिर प्रेशर नेगेटिव हो जाएगा जो कि इम्पॉसिबल है। तो क्या टेम्परेचर की कुछ मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यूज़ हैं, इसी को देख लेते हैं। अभी तक हमने जितने भी हमारे टेम्परेचर स्केल्स बनाए थे उसको लिखते हैं। हमारे पास यहाँ पर था celsius, ज़ीरो डिग्री celsius था, ये था हंड्रेड डिग्री celsius. टेम्परेचर में हमने देखा कि नीचे एक मिनिमम वैल्यू आती है और वो वैल्यू को एक्चुअली नापा गया तो ये यहाँ पर हमें वैल्यू मिलती है minus two seventy three point one five degree Celsius. इससे नीचे टेम्परेचर जा ही नहीं सकता, तो हमने सोचा यार ये फिर नीचे का स्केल बनाने का कोई यूज़ नहीं है, उसको उड़ा दिया और हमारे पास एक यहाँ पर टेम्परेचर के लोअर लिमिट आ गई। किसी भी चीज़ को हम इससे ज़्यादा ठंडा नहीं कर सकते, रियलिटी में तो हम यहाँ तक भी नहीं पहुँच पाए। तो इस टेम्परेचर को बोल दिया गया absolute zero temperature. Temperature actually होता क्या है, हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट है उसके मॉलिक्यूल्स वगैरह वाइब्रेट करते रहते हैं, उसके कारण उसकी कुछ एनर्जी होती है। जो ज़्यादा वाइब्रेट करता है, अगर उसके बगल में आप कम टेम्परेचर वाला ले आओगे जो कम वाइब्रेट कर रहा है तो ज़्यादा वाइब्रेशन वाला उसको अपनी एनर्जी ट्रांसफ़र कर देता है, वही Heat एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही होती है। तो जितना ज़्यादा आप उसको गर्म करोगे उतने ज़्यादा वाइब्रेशन होने लगते हैं, फिर ज़्यादा गर्म करोगे तो वो बॉन्ड तोड़ के भाग जाता है, तो हमारे पास सॉलिड लिक्विड बन जाता है, लिक्विड गैस बन जाती है, इस तरीके की चीज़ें होती हैं। लेकिन वाइब्रेशन की एक मिनिमम वैल्यू होती है, तो एब्सोल्यूट ज़ीरो पे वाइब्रेशन एकदम रुक जाते हैं, तो एब्सोल्यूट ज़ीरो हम प्रैक्टिकली अचीव भी नहीं कर पाते हैं। लेकिन हमारे पास एक इस तरीके से मिनिमम लिमिट होती है टेम्परेचर की। तो अब किया क्या जाए, हमने डिग्री celsius में तो देखा था यहाँ पर ज़ीरो डिग्री celsius था, यहाँ पे हंड्रेड डिग्री celsius था। सिमिलरली हमारे पास एक और स्केल था यहाँ पर fahrenheit, है ना, ये था हमारा थर्टी टू डिग्री fahrenheit, ये था हमारा two one two degree Fahrenheit. अब हमने सोचा यहाँ पर हमारे पास हंड्रेड डिविजन्स हैं, इस स्केल को ऐसे कैसे नीचे सरका दो और एक नया स्केल बना दो इस तरीके से, जहाँ पर ये वैल्यू होगी ज़ीरो और उसको लिख देंगे हम ज़ीरो केल्विन। ओके, यहाँ पर जितने डिविजन्स थे डिविजन्स की साइज़ को नहीं छेड़ा गया है, यहाँ पर पूरे के पूरे वही का वही स्केल है, बस यहाँ पे वैल्यू जो थी minus two seventy three point one five उसी को हमने ज़ीरो कर दिया, यानी उसमें हमने इफेक्टिवली ऐड कर दिया है two seventy three point one five, तो वो बन जाता है ज़ीरो केल्विन। तो ये ज़ीरो डिग्री celsius कितना बन जाएगा, ज़ीरो में ऐड कर दो two seventy three point one five, ये बन जाता है हमारा two seventy three point one five kelvin, और हंड्रेड बन जाएगा two seventy three point one five, इसमें भी ऐड कर दो, ये बन जाता है three seventy three point one five kelvin.
खास बात, यहाँ थे हंड्रेड डिविजन्स, यहाँ भी हैं हंड्रेड डिविजन्स। हम देखते हैं कि delta of one degree Celsius, change of one degree Celsius is equal to change of one Kelvin, है ना। यहाँ पे डिवीजन का जो साइज है celsius में और केल्विन में सेम है। फिर fahrenheit वालों ने बोला यार एक काम करो, हमारे लिए भी ऐसा ही कर दो, तो एक और इनके लिए भी स्केल बना दिया गया इस तरीके से, जो हमें नहीं पढ़ना है, लेकिन टेक्निकली ऐसा किया जा सकता है कि इसको यहाँ पे आप वैल्यू देखोगे तो आती थी minus four sixty degree Fahrenheit. इसको बोल दिया कि ये है हमारा एक ज़ीरो, तो उसको हमने बोल दिया Rankine, R A N K I N E. Similarly यहाँ पर जो वैल्यू आ जाएगी, अब देखो माइनस फोर सिक्सटी था तो उसमें प्लस फोर सिक्सटी ऐड किया था तो वो ज़ीरो हो गया। यहाँ पर भी आप इसमें प्लस फोर सिक्सटी ऐड कर दोगे तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी thirty two plus four sixty which is approximately equal to four ninety two Rankine. Similarly ये वाली वैल्यू आ जाती है सिक्स सेवेंटी टू are. इस तरीके से हमारे पास आ, अब नए <laughs> दो टेम्परेचर स्केल थे, उनसे हमने एब्सोल्यूट ज़ीरो पर ला करके दो और बना दिए हैं। और यहाँ पर आप देखोगे कि इसमें थे हमारे पास वन एट्टी डिविजन्स, और यहाँ पर भी हमने जो डिवीजन की साइज़ थी उसको नहीं छेड़ा है, तो इधर भी हो जाता है हमारे पास वन एट्टी डिवीजन। और यही हमारे टेम्परेचर स्केल्स हैं। हमने सारे के सारे टेम्परेचर स्केल्स देख लिए जो कि हम लीनियर स्केल्स पढ़ते हैं। आप देखते हैं कि इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक दो तरह के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आओ समझ लेते हैं। हमने देखा था हमारे पास इस तरीके से कोई भी थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी होती है जो इस तरीके से बढ़ती जाती है, और हमारे पास दो रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं, एक लोअर एक हायर, और यहाँ पर हमें जो मेजर्ड वैल्यू है वो देखनी होती है। हमारे पास इस तरफ एक स्केल होगा उसमें रीडिंग लिखी होगी, दूसरी तरफ दूसरा स्केल होगा उसमें रीडिंग लिखी होगी। हमें वैल्यू पता करनी होती है, बोलते हैं यार इसमें इतनी आ रही थी तो दूसरे वाले में कितनी आएगी। यही तरह के सवाल यहाँ पर पूछे जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास है इस तरफ स्केल वन, इस तरफ है स्केल टू। दोनों के हमें लोअर रेफरेंस और हायर रेफरेंस पॉइंट पता होने चाहिए, नहीं तो उसके बिना सवाल बन नहीं सकता, उसके बिना हम स्केल बना ही नहीं सकते टेक्निकली। तो यहाँ पर इसको मैं बोल देता हूँ this is L one, this is H one, lower point higher point. यहाँ पर ये हो जाएगा एल टू, यहाँ पर हो जाएगा एच टू। जैसे एल वन और एल टू की वैल्यू हमारे पास celsius के लिए होती है जीरो डिग्री celsius, इसके लिए होती है fahrenheit के लिए थर्टी टू डिग्री fahrenheit. ठीक, अब यहाँ पर हमारे पास एक तरफ स्केल वन में रीडिंग आएगी x और स्केल टू में रीडिंग आएगी y। हमें ये दोनों न्यूमेरिक वैल्यूज़ पता करनी होगी, एक दी होगी दूसरी पता करनी होगी। कैसे करोगे? देखो क्योंकि यहाँ पर एक Linear Variation है तो हम एक रिलेशन निकालेंगे। ये वाली लेंथ डिवाइडेड बाय ये वाली length should be equal to ये वाली लेंथ डिवाइडेड बाय ये वाली लेंथ, है ना, क्योंकि एक्चुअली तो वो लेंथ बराबर है। देखो यहाँ पर हमें मिल जाता है x minus L one, ये वाली लेंथ डिवाइडेड बाय ये वाली length which is equal to H one minus L one is equal to y minus L two, ये वाली लेंथ हो गई divided by H two minus L two, H two minus L two. यही एक फॉर्मूला है, इसी से हमारे सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। एक क्वेश्चन मैं सॉल्व करके बताऊंगा, अगला क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो देखते हैं question. On a new scale of temperature which is linear and called the W scale, the freezing and boiling points of water are thirty nine and two thirty nine degree W. तो बना लेते हैं, डायग्राम बनाओगे तो बड़े अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। हमारे पास देखो फ्रीजिंग पॉइंट है thirty nine degree W, boiling point है two thirty nine degree W. Okay, what will be the temperature on the new scale corresponding to a temperature of thirty nine degree Celsius on a Celsius scale? तो हमें बोला गया है celsius स्केल पे थर्टी नाइन डिग्री celsius की वैल्यू आ रही है, तो इस तरफ W में हमारे पास वैल्यू क्या आ रही होगी हमें पता करना है। तो यहाँ पर celsius में फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है, zero degree Celsius, boiling point होता है हंड्रेड डिग्री celsius. एक ही फॉर्मूला है हमारे पास, this length divided by this length should be equal to this length divided by this length. तो इसकी जो वैल्यू आने वाली है उसको मैं मान लेता हूँ x value आ जाएगी। देखो हमारे पास आ जाएगा thirty nine minus zero divided by hundred minus zero is equal to x minus thirty nine upon two thirty nine minus thirty nine. ठीक, समझ आया? यहाँ पर अब बस इसे सॉल्व कर देना, यह आ जाता है thirty nine divided by hundred is equal to x minus thirty nine divided by two hundred. ये कट जाता है हमारा टू, यहाँ पर वैल्यू आ जाती है x is equal to two into thirty nine plus thirty nine which is equal to three into thirty nine. इसकी वैल्यू आ जाती है one one seven degree W, क्योंकि ये स्केल में हम डिग्री डब्ल्यू सब में लिखते हैं, तो हमारा आंसर आ जाएगा B one one seven degree W. अब एक क्वेश्चन है जो आपको सॉल्व करना है। A thermometer graduated according to a linear scale reads the value of x naught when in contact with boiling water and x naught by three when in contact with ice. Again diagram आपके लिए मैं बना दूंगा। यहाँ पर हमारे पास x naught आता है boiling पे, x naught by three आता है जब फ्रीजिंग पॉइंट होता है। What is the temperature of an object in degree Celsius if this thermometer is in contact with an object that reads x naught by two? तो x naught by two यहाँ कहीं पे होगा, x naught by two. तो बताओ यहाँ पर celsius में रीडिंग क्या आ रही होगी। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है बी। कैसे आया? देखो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा, celsius में लिखते हैं ज़ीरो डिग्री celsius था, यहाँ पर हंड्रेड डिग्री celsius था, यही तो हमें पता करना है ना वैल्यू। तो इसको मैं मान लो y बोल देता हूँ। हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, this divided by this is equal to this divided by this. तो y minus zero upon hundred minus zero is equal to x naught by two minus x naught by three divided by x naught minus x naught by three. किस किस को दिख रहा है कि ये सारे के सारे एक्स not आपस में एक दूसरे को कट कर देंगे। इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, one by two minus one by three upon one minus one by three. तो ये ऊपर बचता है हमारे पास three minus two upon six, नीचे बचता है one minus one by three यानी कि टू बाई थ्री, और ये कट जाएगा इस तरीके से टू। तो ये वाली वैल्यू आ जाती है थ्री माइनस टू ऊपर हो जाता है वन डिवाइडेड बाई फोर हमारे पास बचेगा। तो y divided by hundred is equal to one by four, y is equal to twenty five degree degree Celsius. तो B is the correct answer. Faulty thermometer वाले क्वेश्चंस भी बहुत पूछे जा सकते हैं। faulty thermometer में होता है क्या, देखो हमारे पास एक थर्मोमीटर है जो इस तरीके से यहाँ पर हंड्रेड डिग्री celsius दिखाना चाहिए, यहाँ पर ज़ीरो डिग्री celsius दिखाना चाहिए, लेकिन क्योंकि वो फॉल्टी है तो वो मुझे यहाँ पर दिखा देता है फाइव डिग्री celsius, यहाँ दिखा देगा नाइन्टी फाइव डिग्री celsius, ठीक। और हमको बोला गया है कि it is showing let's say thirty two degree Celsius. अब थोड़ा कन्फ्यूजन हो सकता है यहाँ पे, तो सबको मैं डिग्री celsius डैश लिख देता हूँ ताकि पता चले वो एक अलग स्केल है। हमें बताना है कि एक्चुअल टेम्परेचर कितना होगा। सेम फॉर्मूला यूज़ होगा, बस यहाँ पर इसको एक नया टेम्परेचर स्केल बोलने की बजाय एक faulty thermometer बोल दिया गया है। सेम कॉन्सेप्ट है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो कि एक्स की वैल्यू क्या आ रही है। इस क्वेश्चन का आंसर आता है x is equal to thirty. कैसे आएगा, देखो x minus zero upon hundred minus zero is equal to thirty two minus five upon ninety five minus five. यहाँ से आ जाता है x upon hundred is equal to twenty seven divided by ninety, ये कट जाएगा नाइन से, three divided by ten, x की वैल्यू आ जाती है थर्टी डिग्री celsius. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। इसमें और एक सवाल पूछा जा सकता है। इसमें पूछा जाएगा कि देखो जब थर्टी टू होता है तब तो हमें थर्टी वैल्यू मिलती है, लेकिन क्या कोई ऐसी न्यूमेरिक वैल्यू है जिस वक्त हमें दोनों ही स्केल में सेम रीडिंग दिखाई दे, तो उसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? उस केस में आपको मान लेना है कि यहाँ पर हमारे पास कोई रीडिंग है, मान लो y, और दूसरी तरफ भी न्यूमेरिक रीडिंग हमें y ही दिखाई देती है। अब हमें सेम रेशियो लगा देना, y minus zero upon this, this upon this. Video को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका आंसर है y is equal to fifty degree Celsius या फिर फिफ्टी डिग्री celsius डैश, दोनों में टेम्परेचर एक्चुअली सेम हुआ। कैसे? देखो same formula, this divided by this is equal to this divided by this. तो y minus zero upon hundred minus zero is equal to y minus five upon ninety five minus five. यहाँ से आता है y upon hundred is equal to y minus five upon ninety, यानी कि ninety y is equal to hundred y minus five hundred. यहाँ से मिलता है हमें ten y is equal to five hundred, y is equal to fifty. Y की न्यूमेरिक वैल्यू फिफ्टी आ जाती है। बहुत ही अच्छा सवाल था। अब बारी है उस सवाल की जिसको आप बहुत पहले से करते आ रहे हो, डिग्री celsius को fahrenheit में कन्वर्ट करना, fahrenheit को डिग्री celsius में कन्वर्ट करना। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, खाली वो निकाल लेते हैं। हमारे पास यहाँ पर ज़ीरो डिग्री celsius, यहाँ पर है हंड्रेड डिग्री celsius, यहाँ पर है two one two degree Fahrenheit, यहाँ पर है थर्टी टू डिग्री fahrenheit. अगर आपको ये वैल्यूज़ याद है तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। यहाँ पर हमें कुछ रीडिंग मिलती है, मान लो उसको मैं बोल देता हूँ सी है, यहाँ पर जो रीडिंग मिलती है उसको बोल देता हूँ मैं वो एफ है। सेम फॉर्मूला लगाएंगे, this divided by this is equal to this divided by this. तो C minus zero upon hundred minus zero is equal to F minus thirty two upon two one two minus thirty two. इससे आता है C upon hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, या फिर आप लिख सकते हो C upon five is equal to F minus thirty two upon nine. यही वो फॉर्मूला है जो हमें बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत है। अच्छा, celsius और केल्विन में हमें टेम्परेचर पता ही है कि केल्विन में जो वैल्यू होती है वो एक्चुअली celsius में जो भी वैल्यू होती है plus two seventy three point one five ही होता है, पर अप्रॉक्सीमेटली चलो उसको मैं वन फाइव लिख देता हूँ। ओके, क्या मुझे केल्विन और fahrenheit के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस इंटरचेंज करना आता है? देखो यहाँ पर celsius की वैल्यू लिख दो के माइनस टू सेवेंटी थ्री और ये वाली वैल्यू को आप यहाँ पर रख दो, तो हमारे पास सीधे सीधे आता है K minus two seventy three which is C divided by five is equal to F minus thirty two upon nine. तो ये भी एक फॉर्मूला हो गया। इन सबको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये तो बहुत ही ईजी है याद रखने के लिए। ये आप याद कर लो और आपको सारे के सारे क्वेश्चंस इससे सॉल्व हो जाएंगे। एक सवाल करें, at what temperature does the reading in Celsius and Fahrenheit equalize? तो यानी कि fahrenheit में और celsius में दोनों में सेम न्यूमेरिक वैल्यू हमें देखने को मिल रही है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का आंसर है ए। कैसे आया? देखो हमारे पास फॉर्मूला बहुत आसान है। अभी हमने देखा था हमारा फॉर्मूला था C upon five is equal to F minus thirty two upon nine. ये तो हमारा फॉर्मूला है। मान लो जो भी न्यूमेरिक वैल्यू है वो है एक्स, तो वो celsius में भी एक्स है, fahrenheit में भी एक्स है, दोनों जगह रख दो x upon five is equal to x minus thirty two upon nine, बस सॉल्व हो जाएगा। यहाँ से देखो हमारे पास आता है one point eight x is equal to x minus thirty two, यानी कि point eight x is equal to minus thirty two, x is equal to minus thirty two divided by point eight, यानी कि ये हो जाता है minus three twenty divided by eight और ये आ जाता है फोर्टी, यानी कि minus forty. Minus forty degree Celsius and minus forty degree Fahrenheit are both same. अब आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। वो कौन सी न्यूमेरिक वैल्यू है जिस वक्त celsius और fahrenheit में वैल्यू सेम आती है लेकिन एक नेगेटिव होती है एक पॉजिटिव होती है। तो इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे? celsius में मान लो वैल्यू है एक्स, तो fahrenheit में वैल्यू हो जाएगी माइनस एक्स। बस हमें यही वैल्यूज रख देनी है। एक्स की जगह आप एक्स रखो, यहाँ पे रखो माइनस एक्स। क्वेश्चन को सॉल्व करो और कमेंट करके बताओ आंसर क्या आता है। इसमें गलती कहाँ हो जाएगी? एक्स की वैल्यू पॉजिटिव आएगी तो यानी कि celsius वाली वैल्यू पॉजिटिव, या फिर एक्स की वैल्यू नेगेटिव भी आ सकती है। तो आपको चेक करके बताना है कि कितने celsius is equal to कितने fahrenheit. इस चीज़ को कमेंट करो। हम देखते हैं एक और question. At what temperature does the reading in Kelvin and Fahrenheit equalize? तो ये फिर से पहले वाले सवाल जैसा हो गया, लेकिन इसको कर लेते हैं। इसमें ना फील लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर हमारे पास था zero degree Celsius which was equal actually two seventy three Kelvin, मैं उसको बोल देता हूँ। ये था हमारा थर्टी टू fahrenheit. ऊपर आते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन, ये होता है टू वन टू fahrenheit. तो देखो इनिशियली हमारे पास केल्विन में न्यूमेरिक वैल्यू बड़ी है, लेकिन जब मैं ऊपर जा रहा हूँ टेम्परेचर में तो यहाँ पर प्लस हंड्रेड हुआ, यहाँ पर प्लस वन एट्टी हो गया। तो ये वैल्यू वैल्यू बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है, ये वैल्यू धीरे धीरे बढ़ रही है। तो मैं और ऊपर जाऊँगा और ऊपर जाऊँगा तो यहाँ कहीं पे ऐसा होगा कि ये बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ये धीरे धीरे बढ़ेगा और दोनों की वैल्यू सेम आ जाएगी। तो हमें पता चल जाता है कि इन दोनों की जो वैल्यू न्यूमेरिक सेम आएगी वो इधर कहीं आएगी। तो वही वैल्यू को मैं बोल दूंगा ये है एक्स। अब कौन से रेशियोज बराबर करोगे, एक्स इस बार इन दोनों के बाहर निकल गया है, तो भी हम सेम रेशियो लगाएंगे, this divided by this upon this divided by this. ठीक, तो हमारे पास x minus two seventy three upon three seventy three minus two seventy three is equal to, x minus thirty two upon two one two minus thirty two. अब तो ये आपको याद होना चाहिए, इसको सीधे सीधे हंड्रेड लिखो, इसको वन एटी लिखो। X minus two seventy three upon hundred is equal to x minus thirty two upon one eighty. यहाँ से आ जाता है हमारे पास one point eight x minus one point eight into two seventy three is equal to x minus thirty two. यहाँ से x दूसरी तरफ आएगा, बचेगा सिर्फ point eight x is equal to one point eight into two seventy three point one five approximately हो जाता है हमारा four ninety two minus thirty two. X की वैल्यू आ जाती है four sixty divided by point eight which is equal to five seventy five degree Fahrenheit या केल्विन, कुछ भी लिख दो, दोनों पे वैल्यू सेम आने वाली है, डिग्री fahrenheit और फाइव सेवेंटी फाइव केल्विन। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सवाल आपके लिए। हमारे पास एक बॉडी है जिसको मैंने गर्म किया, उसको गर्म किया, अब कितना गर्म करूं? देखो यहाँ पे मैं गर्म करता हूँ तो उसका टेम्परेचर में चेंज आता आता है प्लस वन डिग्री celsius. दूसरे केस में उसको जब गर्म किया तो चेंज आया प्लस वन डिग्री fahrenheit, ठीक। तो इन दोनों में से किस केस में मैंने उसको ज़्यादा गर्म किया होगा, यानी ये वाली चीज़ में मुझे ज़्यादा गर्म करना पड़ा होगा या ये वाले में ज़्यादा गर्म करना पड़ा होगा? इसको कैसे सॉल्व करोगे? देखो इसे हमें समझना पड़ेगा कि हमारे पास हम देख चुके हैं यहाँ पर हंड्रेड डिविजन्स में hundred divisions of Celsius is equal to one eighty divisions of Fahrenheit, है ना। इसका मतलब celsius का एक डिवीजन बड़ा होगा, तो हम लिख सकते हैं change of hundred degree Celsius is equal to change of one eighty degree Fahrenheit. इसी को हंड्रेड से डिवाइड कर दो तो ये हो जाएगा change of one degree Celsius is equal to change of one point eight degree Fahrenheit. तो ये जो हमने प्लस वन डिग्री celsius किया था, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, this is equivalent to change of one point eight degree Fahrenheit. अब देखो दोनों fahrenheit में हो गए तो हमें पता चल जाता है यहाँ पर इस टेम्परेचर को राइज करने में, ये टेम्परेचर ज़्यादा राइज हुआ है ना इसके कंपैरिजन में, तो यहाँ पे हमें ज़्यादा Heat देनी पड़ी होगी, यहाँ पर कम Heat देके ही हमारा काम चल गया होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है और इसको आपको याद रखना है, इससे डायरेक्टली क्वेश्चंस आ सकते हैं, जैसे कि ये वाला क्वेश्चन करके देखते हैं। A centigrade यानी कि Celsius and a Fahrenheit thermometer are dipped in boiling water. दोनों बॉइलिंग वाटर में थे। The water temperature is lowered until the Fahrenheit thermometer registers one forty degree Fahrenheit. What is the fall in temperature as registered by centigrade thermometer? तो इसको सॉल्व करने का बहुत आसान तरीका तो ये हो जाएगा कि हमारे पास two one two degree Fahrenheit था, यहाँ पर हंड्रेड डिग्री celsius था, ये ज़ीरो है, ये थर्टी टू है, यहाँ से कम होते होते हमारे पास थर्मामीटर में आगे रीडिंग एक सौ चालीस डिग्री fahrenheit पे। तो आप यहाँ वाली वैल्यू पता करो, फिर पता करो कि कितना डिप हुआ है ना, what is the fall in temperature, उस तरीके से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। या फिर अभी हमने देखा था उस फॉर्मूले का भी यूज़ करो, change of one degree Celsius is equal to change of one point eight degree Fahrenheit. Video को पॉज करो और इस वाले फॉर्मूले से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। इस क्वेश्चन का आंसर है सी। कैसे? देखो यहाँ से हमारे पास जो डिप हुआ है, चेंज कितना हुआ है, two one two minus one forty which is equal to two one two minus one forty आ जाता है हमारे पास सेवेंटी टू डिग्री fahrenheit, है ना। तो हमारे पास actually seventy two degree Fahrenheit का चेंज है। यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ change of one degree Fahrenheit is equal to change of one divided by one point eight degree Celsius. तो या फिर मैं चेंज ऑफ यहाँ पर वन की जगह seventy two upon one point eight degree Celsius is equal to change of seventy two degree Fahrenheit. तो ये जो डिप हुआ है वही डिप यहाँ पर celsius में हमें कितना मिलेगा, हमारा आंसर जाएगा seventy two upon one point eight which is equal to seventy two seven twenty upon one eighteen, nine से ये कट जाता है टू, ये कट जाता है एट और ये कट जाएगा फोर्टी, हमारे पास आंसर जाएगा option number C is the correct answer. हमने टेम्परेचर स्केल्स पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें देख ली, लेकिन दो तरह के और थर्मोमीटर्स हैं जो आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो उसमें होनी सेम चीज़ें। देख जैसे हमारे पास एक तरफ मान लो celsius स्केल ही है रेफरेंस के लिए zero degree Celsius, hundred degree Celsius और यहाँ पर मान लो कुछ सी है। दूसरी तरफ कोई भी फिजिकल प्रॉपर्टी लगाई जा सकती है, जैसे हमारे पास कांस्टेंट वॉल्यूम थर्मोमीटर था, उसमें बोल देंगे कि अच्छा दूसरी तरफ यहाँ पर तो प्रेशर आता था fifty centimetre of H G, okay, ये एक प्रेशर को नापने की यूनिट है। दूसरी तरफ आ जाता था ninety centimetre of H G, और अगर हमारा आंसर आ रहा है seventy centimetre of H G, तो बताओ भाई ये डिग्री celsius में वैल्यू क्या होगी। इस केस में आपको सीधे सीधे इन सब चीज़ों को भूल जाना है। अब देखो ये हमारा वही सवाल बन गया जो अब तक हम सॉल्व करते आए हैं। इसकी जगह हमारे पास कोई और प्रॉपर्टी भी हो सकती है, जैसे कि resistance at hundred degree Celsius is equal to let's say five ohms, resistance at zero degree Celsius is equal to two ohm, और अगर मुझे रेजिस्टेंस की वैल्यू आ रही है थ्री ओम, तो बताओ celsius में वैल्यू क्या होगी। अगेन हम यहाँ पर इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं सेम, तो देख लेते हैं इन पे बेस्ड एक एक क्वेश्चंस को।
A constant volume thermometer shows fifty centimeter of H G at ice point and ninety centimeter of H G mercury at steam point. What will be the temperature in Celsius if it shows eighty centimeter of H G? तो आपके लिए ये वाला क्वेश्चन मैं सॉल्व कर देता हूँ। यहाँ पर ज़ीरो डिग्री celsius है, यहाँ पर हंड्रेड डिग्री celsius है, यहाँ पर fifty centimetre of H G है, यहाँ पर ninety centimetre of H G है, बीच में कहीं पर हमें eighty centimetre of H G आ रहा है। अच्छा, मेरे को यहाँ पे देख के जवाब पता पड़ गया, ये फिफ्टी से नाइन्टी कितना, फोर्टी डिविजन्स है ना, और यहाँ पर फोर्टी से हम यहाँ पर थर्टी ऊपर चले गए हैं, तो हम basically thirty divided by forty multiplied by hundred, यानी कि हमारा आंसर आने वाला है सेवेंटी फाइव डिग्री celsius. पर इसको हम फिर भी सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है मान लो x, हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, this divided by this is equal to this divided by this. कैसे लिखेंगे, x minus zero upon hundred is equal to eighty minus fifty upon ninety minus fifty which is equal to thirty divided by forty. यहाँ से x की वैल्यू आ जाती है hundred into thirty divided by forty which is equal to seventy five degree Celsius. बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आपके लिए homework. In a platinum resistance thermometer the resistance at ice point is three ohm and the resistance at steam point is five ohm. What will be the temperature in the in Fahrenheit if the resistance is six ohm? बहुत ही अच्छा सवाल है। यहाँ पर हमारे पास जब थ्री ओम का रेजिस्टेंस है, यहाँ पर फाइव ओम का रेजिस्टेंस है, ऊपर दिख रहा है सिक्स ओम का रेजिस्टेंस। ये था हमारा थर्टी टू डिग्री fahrenheit, ये था हमारा कितना था two one two degree Fahrenheit, और ये वैल्यू x हमें पता करनी है। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का आंसर है three zero two degree Fahrenheit. कैसे? तो देखो यार, यहाँ पर फिर से सेम चीज़ करना है। देखो x minus low point divided by ये is equal to six minus low point divided by ये। तो कर देंगे हम x minus thirty two upon two one two minus thirty two, अब मैं उसको डायरेक्टली लिखूंगा one eighty is equal to six minus इसका लो पॉइंट कितना है थ्री डिवाइडेड बाई इनके यहाँ से यहाँ तक कितना है five minus three which is equal to two. यहाँ से आप सॉल्व करोगे तो देखो वैल्यू आ जाती है x minus thirty two is equal to three by two into one eighty. Three by two into one eighty कितना हो जाता है टू सेवेंटी। यहाँ से x की वैल्यू आ जाती है two seventy plus thirty two which is equal to three zero two degree Fahrenheit हमारा आंसर है। और अब सवाल देखते हैं ऐसा जो कि इन सब चीज़ों से परे है।
Mercury thermometer can be used to measure temperature up to. इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे? ये अभी तक हमने जो भी सीखा उससे अलग है, लेकिन ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे हमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो मर्करी क्या है, एक जो मर्करी थर्मोमीटर की वर्किंग होती है वो ऐसी होती है, यहाँ पर लिक्विड भरा होता है, लिक्विड को गर्म करते हो तो वो एक्सपैंड होता है, एक्सपैंड होता है। जब तक, कब तक ये मेजर कर सकता है, जब तक ये यहाँ से मर्करी इसको तोड़ के बाहर ना निकल जाए। तो उस तोड़ने से बचाने के लिए तो हम भाई इस कांच को बहुत लंबा बना देंगे, लेकिन फिर भी एक पॉइंट आएगा जब मर्करी जो लिक्विड है वो बॉयल होना शुरू हो जाएगा, उसके बाद तो हम उससे मेजर नहीं कर सकते। तो वो जो बॉइलिंग पॉइंट है उसके हिसाब से हमारा आंसर आता है यहाँ पर सी। तो इस तरीके से आपको ये कुछ खास वैल्यू है जो आपको याद रखनी चाहिए। और इसी के साथ हमारा आज का वीडियो खत्म। वीडियो पसंद आया प्लीज़ यार crashup को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, कुछ ना कुछ कमेंट ज़रूर करना आपको, नहीं तो यूट्यूब एल्गोरिदम में कहीं तो दब जाता है। और यार चैनल को सपोर्ट करो, फ्री एजुकेशन को सपोर्ट करो, इस क्यू आर कोड को स्कैन करो, किधर है इधर है इधर है किधर है, क्यू आर कोड को स्कैन करो ताकि मैं इस तरीके के और वीडियोस आपके लिए बना के लेके आ पाऊँ। और मज़े करेंगे। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड ज़रूर करना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।